हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम everybody and welcome to my channel JimmyHoax Gaming। भाई अगर टाइटल पढ़ के आए हो कि Twitter अकाउंट रिकवर करने आए हो और PUBG अकाउंट रिकवर करने आए हो तो बिल्कुल ही सही जगह आए हो भैया। आज तुम्हारी Twitter या PUBG अकाउंट दोनों में से कोई भी चीज़ जो है वो रिकवर हो जाएगी, गारंटी 100% है। अगर इस वीडियो को पूरी तरीके से देखोगे, समझ के देखोगे, ध्यान से देखोगे, गौर से देखोगे तो। और भाई चलते हैं ज़रा एक फ्लैशबैक की तरफ के वीडियो बना क्यों रहा हूँ, उन कमेंट्स की तरफ चलते हैं जो कि डिस्कॉर्ड पे, इंस्टाग्राम पे, Facebook पे, यूट्यूब पे, Twitter पे, हर जगह पर मेरे पास आया कि भाई हमारी आईडी रिकवर कर दो, जल्दी से कर दो, एक दिन में कर दो, आधे घंटे में कर दो, चार दिन में कर दो, हमारा ये ले लो, हमारा वो ले लो, ये आईडी ले लो, पासवर्ड ले लो, लेकिन रिकवर करके दो। तो जल्दी से देख लो भाई किस किस के कमेंट्स थे और कितने सारे कमेंट्स थे। इन सारे ही कमेंट्स को यार जवाब देना मुझे बहुत ही ज़्यादा जो है मुश्किल होते जा रहा था कि मतलब यूट्यूब, इंस्टाग्राम, Twitter, Facebook, जितनी जगह, जितने सोशल मीडिया अकाउंट है ना मेरा, वो भर चुका था सिर्फ इसलिए कि हमारी आईडी वापस कर दो। मुझे बहुत ज़्यादा बुरा भी लग रहा था इस वजह से कि यार ये इतनी ज़्यादा कैसे हैकिंग हो रही है पबजी के लिए, लेकिन उसकी वजूहात भी मैं आज आपको बताऊंगा कि उस चीज़ से कैसे बचा जाए और अपनी आईडी कैसे बचाई जाए। अच्छा, ये वीडियो है सिर्फ उसलिए कि आपको अगर Twitter का अकाउंट आपका हैक हुआ है तो आप उसको कैसे करोगे। ये वीडियो Facebook के लिए नहीं है, तो अगर Facebook वाले हजरात देख रहे हैं कि उनकी आईडी हैक हुई है तो ब्रो ये बिल्कुल Facebook के लिए नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ है Twitter हैक के लिए कि आपका Twitter हैक कैसे हुआ, अगर हुआ तो क्यों हुआ और उसको कैसे रिकवर किया जाए। पहले चीज़ तो ये देख लो कि बात स्टार्ट हुई कहाँ से थी, कि ये वीडियो बनाने की नौबत क्यों आई जो मैं आज बना रहा हूँ। कुछ चार से पाँच महीने पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने बताया था कि मेरी Twitter की आईडी हैक हो गई, मेरा PUBG अकाउंट हैक हो गया। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, उस वीडियो को ज़रूर जाके देख लेना ताकि तुम्हें ये वीडियो भी बिल्कुल पूरी तरीके से समझ में आ गई। अगर वो वीडियो नहीं देखोगे तो थोड़ी सी इसमें भी गड़बड़ाहट होगी, तो दोनों वीडियो का मैच जो है वो बहुत ही ज़रूरी है। उस वीडियो को भी जाके देखो प्रीवियसली क्या हुआ था। मैंने वादा किया था कि यार अगर मैं सफ़र कर चुका हूँ कि मेरा PUBG अकाउंट हैक हुआ है, मेरा Twitter अकाउंट हैक हुआ है, तो अब मैं किसी का ऐसा नहीं होने दूंगा कि किसी और का भी हैक हो। बेसिकली यार देखो, मैं तुम्हें स्ट्रेट बात बता रहा हूँ, बचो किसी लिंक्स पे क्लिक करने से पहले कि यार फलाना गन की स्किन मिल रही है, ग्लेशियर की स्किन मिल रही है, ग्रोजा की स्किन मिल रही है, इस पर क्लिक कर दें, उस पर क्लिक कर दें, फ्री की यूसी मिल रही है, फ्री का ये मिल रहा है। अरे भाई कोई भी चीज़ फ्री में नहीं मिलती है मेरे भाई, कोई भी चीज़ फ्री में नहीं मिलती है। पबजी वाले पागल नहीं है कि वो लाखों की, या कोई भी यूट्यूबर या जो भी क्रेट ओपनिंग करता है वो कोई पागल नहीं है लाखों की, और इस तरीके से जो है क्रेट्स ओपनिंग कर रहे होते हैं या जितने की भी हो रही होती है यूसीज की क्रेट ओपनिंग, वो ऐसे नहीं होती। तो आपको फ्री में क्लिक करोगे तो आपको ये मिल जाएगा, आपको वो मिल जाएगा। भाई कभी भी do not ever clicks on those links, वो आपकी आईडी खा जाएगा, यकीन करो। तो अवॉइड कर लो उस चीज़ को। तो भाई बगैर किसी वेट किए हुए शुरू करते हैं हम वीडियो। लेकिन शुरू करने से पहले मेक श्योर कि आप इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो, सब कुछ कर दो। और इसके बाद अपने अपनी कंप्यूटर स्क्रीन शेयर करने जा रहा हूं, उसको बहुत ही ध्यान से देखना, गौर से देखना, बहुत समझ के देखना।
बहुत अच्छा हो जाएगा।
ध्यान से सुनना और गौर से देखना। अब जो दिखाने और करने जा रहा हूँ इससे मेरा TwitterAccount वापस आया और आपका भी आएगा। सबसे पहले ओपन करो अपना ब्राउज़र, देन लिखो help.twitter.com। ये लिखने के बाद आपके पास कुछ ऐसा पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आ गए आप सिक्योरिटी एंड हैक्ड अकाउंट्स। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। सिक्योरिटी एंड हैक्ड अकाउंट्स पे क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर ही टॉप पे बता रहा है help with my hacked account. यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पहला वाला है request password request. In my case ये मेरे पास नहीं था, ये वाला केस मेरा नहीं था तो इसको छोड़ देते हैं। मेरा केस था नंबर टू, और जिसमें ये है इन शॉर्ट मैं बता दूं क्योंकि मेरा अकाउंट जो है कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हुआ था, मेरा अकाउंट टोटली तरीके से हैक्ड हो गया था, यानी कि ईमेल एड्रेस, पासवर्ड और फ़ोन नंबर, तीनों चीज़ें जो है वो हैकर ने चेंज कर दी थी। तो यहाँ पर contact support if you still require assistant, इसमें लिखा है if you still can't log in contact us by support submitting a support request. Please choose hacked account from the list of option. Be sure to use the email address you associated with the hacked Twitter account. We will then send additional information and instruction to that email ID and include both your username and date you had last access. अच्छा, यहाँ पर आपको वो ईमेल एड्रेस डालना है जो Twitter से एसोसिएट था। जब आपने Twitter का अकाउंट बनाया होगा उसके साथ आपने एक ईमेल एड्रेस भी एसोसिएट किया होगा, फ़ोन नंबर भी एसोसिएट किया होगा। अगर दोनों किया है तो well and good, email address तो किया ही किया होगा। तो यहाँ पर आपको वो यहाँ पर जो है आपको वो वाला ईमेल एड्रेस डालना होगा, आगे चल के मैं आपको बता दूंगा। अच्छा, और उसके आगे लिखा हुआ है include both your user name and the date and the and the date you last had access to your account. तो यार ये दो चीज़ें भी बहुत ही काम की है। यूज़र नेम जो कि ऑब्वियसली आपका जो अब अच्छा ये जो यूज़र नेम है ना, ये आपको वो वाला डालना है जो कि हैकर ने अगर चेंज कर दिया आपका यूज़र नेम तो आप वो वाला डालोगे। अब आगे चलते हैं, उसके बाद ये सारी चीज़ें जो यहाँ पर लिखी हैं वो आपको और क्लियर होती जाएंगी। सपोर्ट रिक्वेस्ट पे आपको क्लिक कर देना है। जब आप सपोर्ट रिक्वेस्ट पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर हैक्ड अकाउंट का आएगा। हैक अकाउंट पे करने के बाद यहाँ पर वो user name, your Twitter user name, अब ये वो वाला यूज़र नेम नहीं मांग रहा जो कि आपका पहले था। अगर इनकेस हैकर ने आपका अकाउंट हैक कर दिया है और यूज़र नेम चेंज नहीं किया है, मतलब एड वन टू थ्री करके अगर आपका यूज़र नेम था और वही है तो फिर कोई मसला नहीं है, फिर तो आप वही डालना। लेकिन अगर हैकर ने आपका यूज़र नेम भी चेंज कर दिया है, यानी कि एट वन टू थ्री आपका पहले था और उसने चेंज करके एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ एट थ्री टू वन कर दिया, तो आपको एट थ्री टू वन डालना है। इन माई केस मैं यहाँ पर कुछ भी डालता हूँ, जैसे एट ओ जी कर दिया मैंने, जो हैकर ने चेंज किया हो मिसाल के तौर पे। इसको सर्च पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर बोल रहा है योर ईमेल।
अच्छा, your email, this is the email we will use to contact you, contact you, enter your current email address. अब आपको वो वाला ईमेल एड्रेस यहाँ पर डालना है जो आप यूज़ कर रहे हो। बेटर ये है कि आप वही वाला ईमेल एड्रेस डाल दो जो कि Twitter के साथ कनेक्ट था, लेकिन उसको फ़िलहाल हैकर ने चेंज कर दिया है। अच्छा, अगर हैकर ने आपका ईमेल एड्रेस चेंज कर दिया है तो फिर भी आप ऑब्वियसली अपना जीमेल तो यूज़ कर ही सकते हो, अनटिल अनलेस हैकर ने आपका जीमेल भी हैक कर लिया। अगर आपका जीमेल भी हैक कर लिया है तो यार वो केस बहुत ही डिफरेंट हो जाएगा, वो बहुत ही इम्पॉसिबल चले आएगी कंडीशन। लेकिन मेजॉरिटी केसेस में ये होता है कि हैकर ईमेल एड्रेस वहाँ से चेंज करके अपना डाल देते हैं, लेकिन तुम्हारा ईमेल हैक नहीं कर पाते या कुछ भी इस तरीके का। तो खैर यहाँ पर वो वाला ईमेल एड्रेस डाल दो जो कि तुम्हारे एक्सेस में हो। अगर Twitter से एसोसिएट था वाला डाल दो तो वेल एंड गुड है। डिस्क्रिप्शन ऑफ प्रॉब्लम ने वो तुम्हें बता रहे हैं, इधर कुछ भी डाल दो तुम। मिसाल के तौर पे तुम डाल दो कि यार MyTwitterAccount has been hacked करके कंटिन्यू कर देना। कंटिन्यू जब करोगे तुमसे एक वो रिकैप्चा कोड मांगेगा या not a robot वाला, उसको फिल कर देना। जब फिल कर दोगे तो तुम्हारे पास एक ईमेल आ जाएगी यहाँ से Twitter के पास। चलते हैं हम उस ईमेल के पास जो मेरे पास आई थी ईमेल इस फॉर्म को फिलअप करने के बाद। तो ये है भाई वो ईमेल जो टिकट वहाँ से फॉर्म फिल करने के बाद जो मेरे पास ईमेल आई थी। अब सबसे पहले यहाँ पर ये देख लो भाई, जून एट 2020 को मेरे पास ये जिस दिन मैंने टिकट भरा था उसकी के फ़ौरन बाद मेरे पास ये ईमेल आ गई थी, पहली ईमेल फ़ौरन आ गई थी जिसमें लिखा हुआ था thanks for getting touch, please follow directions below for help secure securing access in your account. If you can, अच्छा इस पार्ट को पढ़ लो, if you can log in believe account has been compromise, ये वाला सीन मेरा नहीं था। If you cannot log in try resetting your password, user name, email address, phone number here. अच्छा इधर भी इस इन तीनों चीज़ों को भी अप्लाई करने के बाद मेरा नहीं हो रहा था। थर्ड ये बोल रहा है still having problem, if you are unable to reset the password and you filled this ticket from the email address you use on your account, please reply to this email with the following things. अब भाई ये चीज़ पढ़ लो, ये चीज़, इस चीज़ में बड़ी ही ज़बरदस्त बात लिखी हुई है। जो ईमेल एड्रेस आप यूज़ करते थे वही आप Twitter से बात करने के लिए भी यूज़ कर रहे तो गुड हो जाएगा, गुड हो जाएगा, बहुत ही ज़बरदस्त हो जाएगा। मतलब Twitter के साथ जो ईमेल एड्रेस आपने एसोसिएट किया हुआ था वही ईमेल एड्रेस आप यहाँ पर फॉर्म में डाल रहे हो सारी चीज़ें और उसी से आप बात कर रहे हो, तो बहुत ही ज़बरदस्त हो जाएगा। अब यहाँ पर Twitter जो है वो चार चीज़ें आपसे मांग रहा है, ठीक है, your user name, email address, last access और फ़ोन नंबर जो कि आपका Twitter के साथ एसोसिएट था। यहाँ भाई इसको Twitter को ये चार चीज़ें दे दो, फुल ओरिजिनल में दे दो, मतलब एक्यूरेट दे दोगे ना तो समझ लो आपकी लाइफ इजी हो गई, आपका 99.9% यहाँ पर TwitterAccount वापसी आने के चांसेस हो गए हैं अगर ये चारों चीज़ें आपने ओरिजिनल दे दी हैं।
तो इन माई केस, अच्छा ये जो योर यूज़र नेम बोल रहा है ना, ये योर यूज़र नेम से मुराद अब ये है कि आपको यहाँ पर अब वो वाला यूज़र नेम डालना है कि जो हैकर ने चेंज कर दिया है। अगर नहीं किया है तो फिर आप वही डालना, और अगर चेंज कर दिया, मिसाल के तौर पे, फिर दोबारा बता रहा हूँ, एट वन टू थ्री आपका था, हैकर ने एट थ्री टू वन कर दिया, तो आप एट थ्री टू वन डालोगे यूज़र नेम पे जब इसकी रिप्लाई करोगे। Any email address you think might be associated with your account, ये वो वाला ईमेल एड्रेस डालना जो तुम्हारा Twitter के साथ ईमेल एड्रेस एसोसिएट हुआ हुआ था, ठीक है। The last date you had access to account, I know ये बहुत से लोगों के लिए मुश्किल चीज़ है कि उनको लास्ट डेट एक्सेस अपना याद रहे कि हमने Twitter कब खोला था, कब यूज़ कर रहे थे, क्या कर रहे थे। इन माई केस मेरा बहुत स्ट्रॉन्ग था, मैं रोज़ की बुनियाद में जो है Twitter खोलता हूँ, देखता हूँ, Tweets करता हूँ, पढ़ता हूँ, सारी चीज़ें, तो मुझे पता था मैंने लास्ट एक्सेस अपना कब किया हुआ है। Fourth, the phone number associate with the account. भाई मेरी आदत है, मैं कोई सा भी अकाउंट बनाता हूँ ना, उसमें टू फैक्टर नोटिफिकेशन वेरिफिकेशन जो भी होती है वो मैं ज़रूर डालता हूँ। मीन्स फ़ोन या ईमेल दोनों पे मेरे पास कोड या सारी चीज़ें आएँ, तो मैंने फ़ोन नंबर भी यहाँ पर डाला हुआ था। चीज़ें थी जो Twitter ने मांगा था, जिसमें बोला था कि अपना यूज़र नेम दो, अपना ईमेल एड्रेस दो, अपना लास्ट एक्सेस दो और अपना फ़ोन नंबर दो। उसका स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पे डाल चुका हूँ, ये देख लो, ये वो वाला यूज़र नेम है जो कि मेरा हैकर ने चेंज कर दिया था, ठीक है। तो आपको भी वही डालना है अगर हैकर ने चेंज कर दिया था यूज़र नेम, वो ईमेल एड्रेस आपको वही डालना है जो आपके पास मौजूद हो, और वेल एंड गुड हो जाएगा अगर ये वही ईमेल एड्रेस है जो कि Twitter के साथ एसोसिएट भी था। थर्ड ये कि वो जो लास्ट एक्सेस का पूछ रहे थे कि कब आपने लास्ट एक्सेस किया है Twitter का, तो भाई मेरे लास्ट एक्सेस जो है ना वो ये था। इसका मतलब ये है कि Twitter वेरीफाई कर रहा होगा कि इस दिन तक जो है आईपी एड्रेस वो सही आ रही थी, इन्हीं की आ रही थी, और अचानक से इस दिन के बाद यानी कि लास्ट एक्सेस के बाद उनकी आईपी एड्रेस चेंज हो गई। तो ये चीज़ भी Twitter ने वेरीफाइड करी होगी, तो इसलिए लास्ट एक्सेस भी बहुत अच्छी चीज़ है अगर आपको याद है। फोर्थ, आपका फ़ोन नंबर जो कि वेरीफाइड था, तो ऑब्वियसली ये फ़ोन नंबर भी मैंने यहाँ पर डाल दिया है जो कि एकदम ऑथेंटिक था, यही फ़ोन नंबर मेरा Twitter के साथ भी वेरीफाइड था। अब यार ये चार चीज़ों का ना मकसद क्या है ये समझना। पहली चीज़ तो ये, चलो पहली चीज़ को फिर भी हटा दो, सेकंड, थर्ड और फोर्थ को ये देख लो कि जब आप Twitter की या Facebook की कोई सी भी आईडी जब बना रहे होते हो ना, तो वहाँ पर वो आपसे ईमेल एड्रेस मांगता है, तो वो जो फर्स्ट टाइम आप ईमेल एड्रेस डालते हो ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। फोर्थ, नंबर फोर्थ पे आ जाओ, फ़ोन नंबर। फ़ोन नंबर भी ये वही चीज़ है जो आप एकदम फर्स्ट टाइम इनिशियली किसी भी सोशल नेटवर्क की आप आईडी बना रहे होते हो ना, तो वो उस वक्त, सॉरी अबाउट that, तो फर्स्ट टाइम भी जब आप किसी चीज़ की आईडी बना रहे होते हो ना, तो वो आपसे ईमेल एड्रेस मांगता है या फ़ोन नंबर मांगता है। तो ये चीज़ Twitter के पास बहुत अच्छी थी कि Twitter को पता चल गया कि जब इस बंदे ने अब जिमी हॉक्स गेमिंग के नाम से जो आईडी बनी हुई है, जब इसने फर्स्ट टाइम जो है यही वाला ईमेल एड्रेस डाला था और यही फ़ोन नंबर डाला था, तो उन्होंने सारी चीज़ें जब देखी होंगी तो उनको कंफर्म हो गया होगा कि यही बंदा है ऑथेंटिक और वाकई में इसका जो है अकाउंट हैक्ड हो गया है। ये चीज़ें देने के बाद मैंने बहुत वेट किया, अब यार ये बात सुनो, अब जो लोग इंस्टा, Twitter, Discord, Facebook, YouTube पर ये बोलते हैं कि भाई आईडी हैक हो गई है, रिकवर करके दे दो जल्दी से, या फिर ये बोलते हैं कि दो दिन में करके दे दो हमारी आईडी रिकवर, तो भाई जस्ट काम डाउन, रिलैक्स। ये Twitter है, कोई वो वाली फिल्म नहीं कि फास्ट फॉरवर्ड करके बेस्ट पार्ट तक जल्दी से पहुंच जाया जाए। साहब ये लो, क्या हुआ, ईमेल आ गई Twitter की, लेकिन कब, ऊपर देख लो, थर्सडे जून 25 1:21 AM। और हमने ईमेल और वो टिकट फॉर्म कब भरा था, जून 8 को, मींस 19 डेज़ के बाद मेरे पास ये ईमेल आई है। तो जो लोग कहते हैं भाई दो दिन में रिकवर करके दे दो, भाई दोबारा से वही बात बोलूँगा, फास्ट फॉरवर्ड नहीं करो, रिलैक्स, Twitter है, उसको अपना काम करने दो। सारी चीज़ें अगर ओके दी हैं तो फिर होगा। I know कि बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन और इरिटेशन होती है कि चाहता इंसान यही है कि एक दिन में हो जाए। I know मेरा भी जब हैक हुआ था मैं चाहता था कि भाई एक दिन में रिकवर हो जाए, but you have to relax, क्योंकि ये Twitter है, उसको अपनी सारी वेरिफिकेशन करनी है, चीज़ों को, सारे रिकॉर्ड्स निकालने हैं, सारी चीज़ें देखनी है। और here we go, मेरे पास ईमेल आ गई Twitter की जिसमें लिखा था, hello, thanks for providing an email address, we have connected to the account for you. To try and prevent surprises of your account in the future, we can take this step as soon as possible. ओ भाई साहब, ये ईमेल आने के बाद तो समझ लो कोई खुशी के मेरे ठिकाने ही नहीं थे। इस पे तो समझ लो डांस बनता है बिल्कुल भी, क्योंकि Twitter यहाँ पर ये बोल रहा है कि हमने आपका ईमेल एड्रेस आपके अकाउंट के साथ जो हैक हुआ था उसको हमने कनेक्ट कर दिया है। और अब यहाँ पर ये सारी चीज़ें एक दफ़ा पढ़ लो, क्योंकि भाई ये इन फ्यूचर बहुत काम आने वाली है। तुम्हारी आईडी जो है अब दोबारा वापस नहीं हैक होनी चाहिए, उसके लिए Twitter ये बोल रहा है change your password, pick a strong unique password, ख़तरनाक किस्म का पासवर्ड डाल दो भाई। अब जो मैंने पासवर्ड डाले हैं वो ऐसे डालें कि वो मुझे भी याद नहीं है, कहीं पर लिख के स्टोर कर दिया है उसको, कभी ज़रूरत होगी तो देख लूँगा, वरना अभी फेस अनलॉक कर लेता हूँ। Enable login enable login verification, ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, जिससे अगर आपका जीमेल और फ़ोन अगर एसोसिएट करते हो आप इसको, आपके पास कोड आता है अगर किसी और कंट्री से या कोई और बंदा आपका अकाउंट हैक करने की कोशिश कर रहा होता है तो आपको फ़ौरन से ईमेल या आपके फ़ोन पे मैसेज आ जाता है Twitter का। तो ये चीज़ यार वेरिफिकेशन ज़रूर कर लो। इन माई केस मेरे पास ये दोनों ही चीज़ें ऑन थी, जीमेल की भी और फ़ोन की भी, बट मेरा बैड लक ये हुआ, मैं ऑनलाइन स्ट्रीम कर रहा था, मैं गेम कर रहा था, मैं स्ट्रीमिंग कर रहा था और मैंने अपना फ़ोन गलती से डू नॉट डिस्टर्ब पे नहीं लगाया, एयरप्लेन मोड पे नहीं लगाया, जिसकी वजह से मेरा वेरिफिकेशन कोड अगर हैकर वहाँ से मेरा ईमेल से छेड़खानी कर रहा था, ट्राई कर रहा था, तो वो वेरिफिकेशन कोड जो है, रीसेट कोड मेरे स्क्रीन पे लाइव स्ट्रीम पे पॉपअप हो गया। जाके वाली वीडियो देख लो, मौजूद है, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, वो देखोगे तो आधे प्रॉब्लम वहाँ से भी सॉल्व हो जाएंगे। लेकिन खैर कोई बात नहीं। तो मैं ये बता रहा था कि वो स्ट्रीम पे मेरा पॉपअप हो गया रीसेट कोड, जिसकी वजह से हैकर ने यूज़ कर लिया, वरना उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था। अगर आ, मेरा स्ट्रीम पे नहीं आती, वेरिफिकेशन कोड पॉपअप नहीं होता तो बहुत ही ईजी था, कुछ भी नहीं होता, कोई मसला नहीं होता। खैर ये करने के बाद अब मैं आपको ले चलता हूँ स्क्रीनशॉट पे, जल्दी से स्क्रीनशॉट की तरफ। बेसिकली ये भी एक पूरी ईमेल थी जो मैंने आपको बताया कि दो ईमेल एक साथ आई थी। दूसरी ईमेल ये थी जिसमें if you requested a password reset for ID mention थी, ये वही आईडी है जो मेरी हैकर ने चेंज कर दी थी और इसमें लिखा था क्लिक द बटन बिलो। तो ऑब्वियसली मुझे लिखा हुआ अरेबिक में था, मुझे समझ तो नहीं था, लेकिन इतना तो आइडिया है कि रिक्वेस्टेड अ पासवर्ड रिसेट है और उसके लिए आपको क्लिक करना पड़ेगा इस बटन बटन पे। तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया था और बेसिकली ये पूरी ईमेल जो है अरेबिक में आई थी क्योंकि जो मेरा हैकर था वो टर्की से था और जो चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है वो यही था कि भाई ब्लू आपको जो ये बटन दिख रहा है जिसमें पासवर्ड रिसेट के लिए उसको क्लिक करना है। तो मैंने उस पर क्लिक कर दिया था फ़ौरन से फ़ौरन। और भाई अंदर जाने के बाद, तो अपनी आईडी पे जाने के बाद मैंने अपना जीमेल उसका जो जीमेल उसका था वो चेंज किया, जो फ़ोन नंबर उसने डाल दिया था मैंने वो चेंज किया, ये यूज़र नेम जो उसका था वो मैंने चेंज कर दिया। तो भाई ये सारी चीज़ें जो है मैंने चेंज कर दी ज़बरदस्त तरीके से और जो दिल को मेरे सुकून मिला है ना मैं आपको बता नहीं सकता। और ये करने के बाद बाय बाय किया हमने हैकर को हमेशा के लिए 19 डेज़ के अंदर। आप सोच भी नहीं सकते भाई ये 19 डेज़ क्या होते हैं, किस तरीके से होते हैं। खैर भाई आई कैन गारंटी कि आपका अकाउंट भी वापस आएगा। इस स्टेप को फॉलो करोगे, इस वीडियो को लाइक करोगे और चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो भाई फिर तो आएगा ही आएगा। और इसके अलावा कोई भी किस्म की हेल्प हो मुझसे पूछ लेना कमेंट सेक्शन के अंदर। ए, किसी भी चीज़ का कोई भी इशू हो, किसी भी चीज़ का, तो भाई अपने भाई को ज़रूर याद करना।
तो यार उम्मीद करता हूँ कि आधी टेंशन और आधी स्ट्रेस जो है आपकी इस वीडियो को देखकर सॉल्व हो गई होगी और आधी जो है जब आप इसको अप्लाई करोगे इस पूरे पूरे प्रोसेस को उसके बाद सॉल्व हो जाएगी। होपफुली मेरी 19 डेज़ के अंदर हुई थी आईडी रिकवर, होपफुली आपकी इससे थोड़ी जल्दी हो जाए क्योंकि जिस टाइम पे मेरी आईडी हैक हुई थी और जब मैं ये सारा प्रोसेस कर रहा था उस टाइम पे कोविड नाइन्टीन जो है वो बहुत ही पीक पे चल रहा था, जिसकी वजह से ज़्यादातर इस तरीके के बड़े ऑफिसेज छोटे ऑफिसेज सब बंद थे और तमाम स्टाफ जो है वो घर से काम कर रहे थे। तो उसमें थोड़ा सा ये होता है कि आपको रिप्लाई कम मिल रहा होता है, लेट मिल रहा होता है। तो उस वक्त जो है सिचुएशन मेरी ये थी जिसकी वजह से मुझे जो है 19 डेज़ के अंदर जो है मेरी आईडी रिकवर हुई। अब जी हालात को देखते हुए काफ़ी जगहों पे ऑफिसेस खुल रहे हैं, होपफुली हो सकता है, I am not pretty sure के क्या है, बट हो सकता है कि 19 डेज़ के अलावा आपको हो सकता है जल्दी मिल जाए, आपका केस थोड़ा और ईजी हो या जो भी हो तो आपको आईडी आपकी वापस मिल जाए। लेकिन इन माई केस 19 डेज़ के अंदर मुझे आईडी मेरी रिकवर हुई थी, तो थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना है इसमें। और यार वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। देखते हैं आगे किसी ना किसी चीज़ में हम आपको वो दोबारा मिलेंगे, होपफुली गेमिंग के साथ ही नज़र आएंगे। लेकिन अगर कोई ना कोई नया टॉपिक ऐसा आया जिस पे वीडियो बनाने की ज़रूरत पड़ी तो बना देंगे बिल्कुल। यार नया एक सॉरी एक व्लॉग भी बनाया है मैंने जो कि मेरा फर्स्ट व्लॉग है, जाके उसके भी डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया हुआ है, जाके उस चेक कर लो। पबजी से रिलेटेड ही वो एक व्लॉग है, आ, पहला व्लॉग है। अगर पसंद आता है तो उस पर कमेंट ज़रूर करना ताकि आगे भी व्लॉग बनाएं। और चलो यार इसी के साथ मुझे तो इजाज़त, फिर मिलेंगे। Thank you so much, take care, bye.